तुमने पहले क्यों नहीं बताया कि तुम सबको Transformers से इतना ज्यादा प्यार है? बोलना था ना भाई। Transformers से मैंने दो वीडियो तीन शॉर्ट्स बना रखा था और मेरे को एक रियलाइज हुआ, हमने अभी तक Transformers के trailer के ऊपर ही बात किया है, तो क्यों ना आज Transformers के ओरिजिन के ऊपर बात किया जाए। आज हम Transformers के ओरिजिन पर बात करेंगे। अगर इसे पचास लाइक आएंगे हम Autobot, Maximal, Predacons, Terrorcons, Decepticon के ओरिजिन के बारे में बात करेंगे। तो पचास लाइक करवा देना। Transformers एक हैसब्रो टॉय कंपनी का सिर्फ खिलौना था। इसे स्टार्टिंग में एज अ खिलौना ही बनाया गया था। फिर उन्होंने इसकी पॉपुलैरिटी देखते हुए डिसाइड किया कि इसके ऊपर कुछ किया जाए। उसके बाद मानो Transformers से रिलेटेड क्या क्या कुछ नहीं आया। ढेरों सारी कॉमिक्स, कार्टून्स, एनिमेशन, नेटफ्लिक्स की सीरीज, लाइव एक्शन movies, क्या क्या नहीं आया। कार्टून को इन्होंने जनरेशन वाइज बांटा हुआ है, gen one, gen two, Transformer Prime, Robot in Disguise, Beast War और नेटफ्लिक्स की एक सीरीज वार ऑफ साइबरट्रॉन की ट्रिलॉजी। उसके बाद माइकल बे की पांच पांच Transformers मूवी, बम्बलबी की एक सोलो मूवी, इसके अलावा ढेरों सारे कॉमिक्स। Transformers को हल्के में मत लेना, ये बहुत बड़ी चीज है और हमारे दिल में रहते हैं। तो चलो अब Transformers के ओरिजिन समझते हैं। बिलियंस ऑफ ईयर्स पहले एक वन नाम की सेंटिनेंट बीइंग एग्जिस्ट करती थी। तो वो दो बच्चे को जन्म देती है। एक का नाम होता है यूनिकॉर्न, दूसरे का नाम होता है प्राइमस। तो अब यूनिकॉर्न होता है लसन आदमी, जैसे अपने मोहित भाई कहते हैं, वैसे ये आदमी तो नहीं रोबोट ही है। और प्राइमस होता है अच्छा। तो हो जाता है दोनों में ऑब्वियसली लड़ाई। अब यूनिकॉर्न बहुत बहुत ज्यादा पावरफुल होता है, तो वो जैसे मानो कि प्राइमस की गांडी फाड़ दी। तो प्राइमस सोचता है ऐसे तो वो घंटा नहीं जीत पाएगा, तो वो तेरह प्राइम्स को जन्म देता है। अब ये मत पूछना कि ये अकेले ही इतना सारे बच्चा कैसे पैदा कर लिया, मेरे को भी नहीं पता। बैक टू टॉपिक, इन तेरह प्राइम्स को हमने माइकल बे की Transformers टू में देख रखा है। तो ये तेरह प्राइम्स क्या करते हैं, तेरह मिल करके यूनिकॉर्न को हरा देते हैं और उसे मार नहीं पाते क्योंकि वो बहुत बहुत ज्यादा पावरफुल होता है। फिर प्राइमस सोचता है, वही तेरह बच्चों वाला बाप, मैं जब तक जिंदा रहूंगा यूनिकॉर्न मुझे मारने के लिए फिर से आता रहेगा। तो वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म करके प्लेनेट बन जाता है, जिसे हम साइबरट्रॉन के नाम से जानते हैं। साइबरट्रॉन autobots और डिसेप्टिकॉन का होम प्लेनेट होता है। फिर वेल ऑफ स्पार्क की मदद से सारे के सारे Transformers जन्म लेते हैं और ये इवेंट काफी सही था। ये तो था Transformers का ओरिजिनल ओरिजिन। लेकिन अपने माइकल बे भैया ने ये कहा कि हटाओ यार, इतना कंफ्यूजिंग है, कौन इसे दिमाग झंझट लेगा, साइड करो, मैं अपना खुद का ओरिजिन बनाऊंगा। तो उन्होंने ओरिजिनल ओरिजिन को पूरी चेंज करके हल्के फुल्के हिंट लेके अपनी ओरिजिन बना डाली, जिसे हम लोगों ने पूरे माइकल बे के पांच पिक्चर में देखा है। और हमें माइकल बे के Transformer four Age of Extinction में ओरिजिन हमें हल्की फुल्की बताई गई थी। साइबर फॉर्मिंग करके Transformers का जन्म हुआ था, मतलब एक ऐसा प्रोसेस जिसे किसी भी प्लेनेट के ऊपर सीड नाम का बॉम्ब गिराया जाता है। गिरते ही वहां पे जितने भी एरिया रहते हैं वो सारे ट्रांसफॉर्मिनियम में बदल जाते हैं। एक ऐसा मेटल जिसे Transformers बनते हैं। तो होता कुछ ऐसा है कि क्रिएटर नाम का एक पिंग होता है जिसके बारे में कुछ बताया तो नहीं गया, बस एक हाथ दिखाई गई है। तो वो अर्थ पे आता है मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले जब डायनासोर एग्जिस्ट करते थे, और वो सीड को अर्थ पे गिराता है और पूरे अर्थ को साइबर फॉर्मिंग कर देता है, और उसके बाद क्रिएट होता है ट्रांसफॉर्मियम, जिसे वो ले जाता है और क्रिएट करता है साइबरट्रॉन को। फिर उसके बाद हम सब जानते हैं कि हमने माइकल बे के मूवी में देख रखा है क्या क्या कांड हुए थे। तो भाई अब बात करते हैं कि ट्रांसफॉर्मर के पूरे यूनिवर्स का फ्यूचर क्या है। तो 2007 9 11 में माइकल बे की ट्रांसफॉर्मर की ट्रिलॉजी कंप्लीट हो गई। वो उस टाइम अपने करियर के हाई पीक पे थे, तो उन्होंने सोचा कि मैं दो पार्ट और बनाऊं। स्पीलबर्ग ने भी बोला रुक जा भाई अब ज्यादा मत उड़, और उन्होंने किसी की बात नहीं मानी और बना डाली एज ऑफ एक्सटिंक्शन और लास्ट नाइट। और उसके बाद जो मूवी पीटी थी वो तो बात की बात है, पर उस मूवी में उन्होंने एक खतरनाक बड़े बीइंग के बारे में बात की थी, यूनिकॉर्न, जिसे lord of chaos planet eater भी कहा जाता है। कहे तो ये मार्वल की तरह ट्रांसफॉर्मर का गैलेक्टस है। तो माइकल बे का ये प्लान था कि Transformers को प्लानिटरी लेवल के ठेठ तक लेके जाना है, जिसके कारण उन्होंने एज ऑफ एक्सटिंक्शन और लास्ट नाइट बनाया। पर फोर्थ और फिफ्थ पार्ट इतना बुरा परफॉर्म किया कि उनको मूवी ही छोड़नी पड़ी सिर्फ डायरेक्ट करने से। वो आज भी एज ए प्रोड्यूसर के तौर पे सारे ट्रांसफॉर्मर से जुड़े हुए हैं। तो अब देखो माइकल बे की फिफ्थ मूवी के बाद अब ऐसा नहीं हुआ कि पैरामाउंट ने ट्रांसफॉर्मर के ऊपर मूवी बनाना छोड़ दिया। उसके बाद ही बम्बल भी आई जिसे पास्ट नाइनटीन एटीज में रखा, और उसके बाद अभी जो राइज ऑफ द बीस्ट आने वाली है उसे नाइनटीन नाइंटीज में रखा। और राइज ऑफ बीस्ट के बाद 2024 में ट्रांसफॉर्मर की एक मूवी आएगी जिसे एज ए प्रीक्वल रखा जाएगा। फिर डीसी के ब्लू बीटल मूवी के डायरेक्टर भी एक ट्रांसफॉर्मर मूवी में काम कर रहे हैं। अब राइज ऑफ बीस्ट में maximals को दिखाने के बाद बीस्ट वार की एक ट्रिलॉजी भी बन रही है, और इसके बाद जाके माइकल बे की छोड़ी हुई मूवी ट्रांसफॉर्मर को कंटिन्यू किया जाएगा, maybe as a new fresh trilogy के रूप में। ये सब अभी से ही नहीं हो रहा है, ये सारी फील्डिंग बहुत पहले ही सेट कर चुके हैं, बस इनको अच्छे से एग्जीक्यूट करना है। ट्रांसफॉर्मर का फ्यूचर ही बहुत ज्यादा ब्राइट है, मेरे रिंग लाइट से भी ज्यादा ब्राइट है। अब सब निर्भर करता है राइज ऑफ द बीस्ट पे कि वो कैसी परफॉर्म करती है। यार राइज ऑफ द बीस्ट को लेकर के फैंस अभी से पागलपन दिखा रहे हैं, इंडिया से लेकर अमेरिका तक। ये देखना है कि क्रिएटर्स डायरेक्टर्स उतना पागलपन दिखा पाते हैं या नहीं। खैर तुम राइज ऑफ बीस्ट को लेकर कितना ज्यादा एक्साइटेड हो कमेंट में बताना। इन सब बातों के साथ मैंने ट्रांसफॉर्मर के ऊपर दो दो वीडियो बना रखा है। एक वीडियो मैंने पूरे ट्रांसफॉर्मर की कास्ट बताई है, कौन कौन से Transformers देखने को मिलेंगे, तो इधर कहीं फ्लैश हो रहा होगा जाके चेक कर लेना। अगर तुमको autobots, maximal, Predacons, Decepticons, Terrorcon की ओरिजिन जाननी हो तो कमेंट बता देना और 50 लाइक्स भी करा देना प्लीज। तब तक के लिए देखते रहिए Transformers एंड cinematic bust.